सत्तर साल पले हमें आजादी मिली, आम जनता हम सब लोग सासक बन गए इस देश के, हमने अपनी सुविधा के लिए कई सेवक रखे, जन सेवक, लोक सेवक, सरकारी सेवक, लेकिन इस थीतियां दिन परती दिन क्या होती गई, ये किसी पार्टी के बारे में नहीं है, सासकों के पास हो गए हैं धेर सारे सवाल, जद्दो जहद में जिंदगी की, सासकों के पास हो गए हैं धेर सारे सवाल, बार-बार बदलता है सेवक, लेकिन किसी के पास नहीं हैं एक के भी जवाब, सेवकों ने बना ली हैं सासकों से दूरी, रहते हैं साथ सुरक्षा घेरों के अंदर सासकों की पहुँच में नहीं है सेवक चाहते हैं सेवक, भूल जाएं सासक, पिछली बातें, रखें नहीं याद किसी वायदे को लेकिन क्या करें सासक, बुने थे सपने तो उनी भर, उसी नी के भर, उसे करें क्या, दफनाएं कहां उन सपनों को, बिखेरें कहां उसकी राख, दुखी है सासक और परिसान है सेवक अब सासक जब मिलने जाता है अपने सेवकों से, जैसे हम जाते हैं किसी सेवक से मिलने तो वहाँ पर जो इस्थितियां होती हैं, जो वहाँ के लोग होते हैं, वो कते हैं, कतार बद्ध हो जाओ सासकों, कर बद्ध भी रहना, जुकालो नजरें, किसी भी हाल में उठाना नहीं सिर्व, एडिया रखो चटकाने की मुद्रा में, पंजे रहे तयार रेंगने के करना नहीं कोई सवाल, पूछें तो कहना ठीक है सब, जब से आये हैं आप बहर रहे ये दूद की नदी, खा रहा हूं भिंगो कर उसी में खा जा, गर्म धी के कुंड में तल रहा हूं मसरूम, सत्तर वर्सों से खांदानी स्यासक हो तुम, मुझे बताया जा रहा हूं, निर्देश दिया जा रहा है कैसे सेवक से मिलना है, सत्तर वर्सों से खांदानी स्यासक हो तुम, अच्छा नहीं लएगा रोना, तुम्हारा दुख़़गा, 24 गंटे खटता है तुम्हारे बहतर दिन के लिए, त्याग दिया है घर परिवार कैसे सासक हो तुम, कैसे सासक हो तुम, आया नहीं अब तक तुमको सेवक पालना, कैसे सासक हो तुम, आया नहीं तुमको पालना अब तक सेवक, रखते हैं कैसे ख्याल, करते हैं क्या-क्या यतन की टिका रहे सेवक, सेवक को भी करने होते हैं, सेवक की करनी होती है, कैसे अ मुराद सासकों, हो तुम गुलाम बनने के लायक ही, फुरसत कहां है सेवक को तुम्हारे, सोचने और भटकने से दुनिया तुम्हारे हित में, रक्षा सर्वो पर ये तुम्हारी सासकों, कब समझोगी यह बात, महज मिलने से आजादी, आजाद नहीं हो गए हो तुम, याद जाता था उसकी रवों में, चिंघार उखता था मह, उसकी आशों से आजाती थी गंगा चिनाव में बाढ, दोस्त तुम्हारा है मुर्क सासकों, तुमने रखा उसे काम पर तब, जब पथरा आ गया उसका दिल, बचा नहरा आखों में पानी, फिर भी चिंतित है वह, घू लाना, रोठी रोठी, जिंदा रहने के लिए जरूरी है असलहें, ऐसा मानता है शेवक तो मानलो तुम्ही, कहने भरसे आजाद नहीं हो गया हो तुम, कहने भरसे कैसे मानले सेवक की निरापद हो तुम, भावीश सासकों से चतुर्दी घिरे हो सेवक, भावी सासकों से चतुर्दि घिरे हो तुम सेवक को रखनी पड़ती है इसलिए पल पर तुम पर निगाह पकाते हो क्या बोलते बतियाते हो किस से आते जाते हो कहां कहां सबका रखता है हिसाब तुम्हारा सेवक सबका रखता हिसाब तुम्हारा सेवक दो नादान हो तुम सासों, बर्गला सकता है कोई भी, यह एक लंबी सृंखला है, जिसका एक पराणी कवितार्यों चुए जिसका कविता, ऊस्य क्यांस थे यह, एक छोटी से कविता साहद आपlor ने से कुछ लोगों ने सुनी हो, मा को ले करके है आपने से कई लोगों का अन्भो होगा कि बच्पन में जो हम छोटे थे तो घरों में इसी या पंखा इस तरह की चीज़े नहीं होती थी हम गर्मी की दिनों में छट पर सोते थे और मा हमें तारे दिखा कर बताती थी कि ये कौन सा धृपतारा है, कौन सा सब्तरसी है और क्या है और कई बार मेरी मा यह कहती थी कि जो आखें हैं ये पूरवजों की आखें है ये जो हमें देखती है रात में कि हम कुछ गलत तो नहीं कर रहे है उसी पर एक छोटी सी कविता कि टिम्टिमा रहना जो आकास में आखें हैं पूरवजों की जब नहीं होता है सूरज तब जाग कर सारी रात देखती है कुछ गलत तो नहीं कर रहे हम लोग मैं भी ऐसे ही देखा करूंगी तुम्हें जब नहीं रहूंगी तुम्हारे पास चलचला जाता था मैं यही बात बताई मैंने ठटा उठे बच्चे दादी आपको मुर्ख बनाती थी पापा ग्रहें तारे आंखे नहीं कैसे कहूं बात ग्यान की नहीं आस्था की थी और इसी का एक दूसरा छोटा सा और अंसुनाता हूँ कि टेक आप से लेकर लेंडिंग तक खब्तुल हवास रहता हूँ अक्सर बताते हैं सयात्री बच्चे दिखते रहे कब तक दर्सक दिर्गा में एर होस्टेस ने की कितनी देर प्रतिक्षा कुछ पता नहीं बस खिड़की से मूँ सकाए आच्छिती स्तलास्ता रहता हूँ किसी को इनी बादनों को दिखा कर बच्चपन में कहा था माने ज़्यादा दूर नहीं बस जाना होता है इनी के पार खाली न हो जाये स्वर्व लोग इस डर से दी नहीं जाती है इजाजत आने को वापस धर्ती पर मा को क्या कहूं किसी को लाक समझाओं खुद को मानने को जी नहीं करता कि जूट कहा था माने मानने को जी नहीं करता कि जूट कहा था माने